जै जोहार जै चत्तिस गण बोलो कौशल्या माता की बागे सुरधाम की गौरी गोपाल भगवान की स्री व्यास जी महराज की हमारे प्यारे भाईया परमपुझ स्री अनुद्धा चार जी महराज की सब संतन की रायपुर के पागलों की जै हो नमप पार्वती पते हर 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 महादे जै जुहार कैसा हो सब बने बने अरे भईया अब भड़ जनाए वाली हो हाँ सब बने बने हैं का हो दादा सब बने बने वाँ आज हमारा सोभाग है स्री शिता राम जी की कृपासे हनमान जी की कृपासे की आज हमको व्यास पीट को प्रणाम करने का सोभाग मिला भगवत चर्चा स्रबन करा रहे हमारे पूज भराता स्री आप सब को वर्जरस में निश्यत रूप से सरोबार किये हैं इसमें कोई संदे नहीं है और आप सब के खिलकलाते हुए चहरे बता रहे हैं कि आप सब ब्रजबासी हो गए हो अब मुलो जैस याराम हनवान जी महराजी की सन्यासी बाबा की हम खूब व्यस्त थें लेकिन दरबार से सीधे भूत बेद भगा के हम यहीं आए और आका क्रम भी था लेकिन आग्या थी के हर हाल में पहुंचना ही है और मन में तो था के कल पहुंच जाएं लेकिन कल फिल लेट हो गए तो कल नहीं आ पाए आज तो हमने कहा चाहे जो होजाब है आज आपसरी जो है विदाई भी है आपसरी की विदाई भी है तो हमने का चाहे जो होजाब है हम पहुंचें आप सब बड़े भागसाली हो भईया पूछो कैसे देखो जिस सांसत को जनता चुनती है वो संसत में बैठता है कहां बैठ पारattend लिए झी जो संसद चुना जाता वो संसद में बैथता है लिकिन भगवान जने चुनते हैं वो कथा में बैठता है कि आप लोग बड़े भागसाली हो जो आप सबसको भगवान ने चुना है और आप कथा के मद्ध आये हैं और कथा स्रबन कर रहे दो मिनट नाम किर्दन करके एक छोटी सी चर्चा करके फिर हम आरती आंगे होगी आंगे की आत्रा को बढ़ाएंगे दो मिनट नाम किर्दन सब गाएं सिता राम हनुमान सिता कौना हाथ उठा करके जै हो हनवान जी अब तो प्रिपा करो राम अब तो दया करो राम हरी सरण मेलो प्रेभू सरण मेलो हनवान जी का पागल कौन कौन है जरा हाथ उठाओ हापुर जी का पागल कौन कौन है तो ताली कौन मजाएगा पड़ोसी दोनों हाथ उठागर के सीता राम हनुमान सीता राम हनुमान सीता राम हनुमान सीता राम हनुमान पलो राम कहते डाम हनुमान सीता राम हनुमान मुलोराम चत्र भगवान की गुड़ आरी वाले स्रीहनमान जी महराजी की स्रीमद भागवत महा पुराने की चंद्र खुरी बाली को सल्या माता की छत्तीस गण महतारी की नमप पारवती पते हर हर महा दे हमारे प्रिये जनों देखो भगबान की बड़ी कृपा धन्य है आचार चरन स्री बेदव्यास जी महराज भागवत में कहते हैं धन्या भागवतिर वारता प्रेत पीडा बिनास्मी धन्य है भागवत की कथा धुंदकारी प्रात्ना करते हुए कहता है जो हमारे जैसे महा पापी प्रेत का तरंतारन कर दिया हमारे प्रिये जनों हम आपको ये बताना चाहते हैं जब महापापी धुंदकारी का भगवान की कथा स्रवन करने से तरंतारन हो सकता है तो अगर हम लोग भी भागवत कथा को अपने जीवन में उतारेंगे तो हम लोगों का भी कल्यार हो जाएगा लेकिन गड़बड क्या है गडबड इतनी है? सुन ते सब हैं जीवन में उतारत है कोई नहीं सुन सब लेते हैं इतनी भागवते हैं सुननी एक हमको रायपूर का यही गुर्यारी का एक आदमी मिला हमारा चेला चंगीला हमें मिला हम का और बताओ क्या बात है? बोला गुरुजी बहुत भागबत सुन ली कल्यार नहीं हुआ हमका मतलब बोले हमने सुना महराज पहले भागबत होती थी बिमान आता था पुस्पक बिमान आज कल बिमान तो ठीक है बेल गारी तक नहीं आ रहे क्या बात है भागबत बदल गई क्या अरे हमने का ठटली के वरे भागबत नहीं बदली भागबत वही है तो बोले फिर क्या बगता बदल गए हमने का ना बगता बदले फिर बोले महराज कहने का तरीका बदला क्या हमने का वो भी नहीं बदला बोले महराज फिर पुस्पक बिमान क्यों नहीं आता हमने का भया न ना तो परिक्षित जैसा कोई स्रोता है ना परम्हंस सुखदेव जैसा कोई बगता है वो दौनों मिल जाए तो आज भी पस्पक्त बिमान आ सकता है अब यजमान जी भी चाहते हैं कि बहार में जाए कथा में इस लोक होई ना होई नाम फ्हेमास हो जाए अब बढ़िया है प्रजैजै थे मापको प्रात्ना करें कथा भगवानी का सत्षंगच चित्र का विसय नहीं है चरित्र का विशय है किसका विसे है चरित्र का जीवन में उतारो आप अपने जीवन में आत्म साथ करो भागबत क्या कह रही और हम एक विसेश प्रातना करते हैं पुझ महाराजी तो बहुत अच्छे वक्ता हैं बहुत मीठे सरल और बड़ी कई बार ऐसी रसीली बानी लगती है मानो पूरा ब्रज का लेकिन बड़ी बात यह है कि हम दोनों एक ही जगए के हैं बुंदेल खंड के हाँ लेकिन कई वार हमें लगने लगता कि यह बुंदेल खंड से महराजी उपर हो गए अब ब्रज वाले हो गए लेकिन अच्छा संयोग देखो जहां गुड़ियारी वाले हनमान जी को हमने पिछले साल यहां कथा सुनाई थी यहां भही आया गए यहीं तो उपद्रों क सब्सके जनमोत्सों पर तुम मेरा साथ दो मैं तुम्हें हिंदू राष्ट दूंगा अब फिर से हम राय पूर आगे लेकिन आए अकेले नहीं आए एक पे एक फिरी हमारे भहिया आके जाने का समय हुगा स्वापन लेंड हो गए एक व्यक्ति हमसे कह रहा था गुरू जी क्या इतना अत्याचार हो रहा इतना पापतार क्या भगवान अवतार नहीं लेते हैं आप तो कहते हैं जब जब हो ये धरम की हानी बाड़ई असुरे अधम अभिमानी तब धरी प्रभू बीविधि सरीरा हरी कृपा निधी सैजन पीरा माराजी जब जब धरम की हानी होती भगवान अवतार लेते हैं इतना पाप बढ़ गया भगवान अवतार क्यों नहीं ले रहा ऐता है भगवान गायब हो गए क्या गायब नहीं हुए फिर हमने उनको ये कौपाह समझाया जब हम राय पूरा रहे थे चील गाड़ी से तो बद दस पंदा मेर तक चील गाड़ी उपर ही उड़ती रही हमने कैप्टन से पूछा सामने ही बैठा था हमने का क्या बात है नीचे क्यों नहीं अपन लेंड कर रहे है बोले गुरू जी नीचे अभी किलियर नहीं है साइद रनवे विजी है रनवे खाली होगा हम लोगों को उतरने को तुरंत मिल जाएगा तुरंत हमारे दिमाग में एक नई बात आई कि कितनी अदभुत बात है कि चील गाड़ी यानी हवाई जहाज तब उतर सकती है जब रनवे खाली हो इसी कारण से हम लोग उपर मड़ रहा है बैसे ही परमात्मा भी उपर से मड़ रहा आवतार लेने के लिए तयार है बस कौसल्या जैसी माता और दसरत जैसा पिता चाहते है बोलो जैस यारा दोनों हाथ उठाके बोलो जैस स्रीरा जैस स्रीरा इसलिए मेरे पागलो एक ही उपाए है बक्ता को मत पकड़ो पकड़ना ही है तो बक्ता के बक्तब को पकड़ो बक्तब को पकड़ोगे तो कल्यान हो जाएगा ऐसे परमपुझ आचायर अनंतसरी विभूशित अनुरुद्धाचार जी महराजी के मुखारविंद से आप कथा सुन रहे हमें सुनाने की क्या जरू है तो उन्होंने खूब सुनाई होगी और कहां सूर कहां दीपा हम सुद्ध गाउं के बुंदेल खंडी अनपड़ गवार आप लोग सब बने बने लोग हैं देखो दाई ददामन जय हो और चहरे की मुश्कुडाट आचा चतीजगर का आदमी बहुत खतनाक होता है महराजी बहुत खतनाक होता चतीजगर के लोग इतने घतना क्या बता है एक आदमी हम अभी राय पूराय रहते हैं एक आदमी उल्टा लटका थे हमने पूचा यह क्या है बुला चनी गुरूजी तोला मैं कहा बताओ महराज मोर जोर से मूड परावत है हमने का यह हमने का सिर्दर्द का मूर परावत है तो इसका उल्टा लटकने से क्या मतलब है बुला गुरूजी तोला का बताओ मैंने दवा खाई है तो उल्टा लटकने से क्या मतलब है बुला कहीं पेट में न चली जाए हम समझ गए कि हम राय पूरा आ गए है लेकिन सच वटाएं 36 गडिया 36 गडिया 26 गडिया सबसे बड़िया जय जोहार πिया जयaris 36 गडर जयजोहार बहुत आनंद आया हम तो पहली वार दोनों मन्च पे मिले हैं पहले और हम पहली वार आएं इतनी हमारी एं पहली और अब फिर से महराजी आ रहे हैं एक मार्च से आठ मार्च तक बागे सो धाम पर विसाल यग है और कन्याओं का विवाय है माराजी फिर से बागे सो धाम आ रहे हैं उन्होंने स्वीकृति नहीं दी हमने पूचा नहीं है हमने कह दिया हमने कह दिया आप सबको भी निमंत्रन हमारे कृष्णा जी को खुख वासिरवाद इनके पूरे परिवार को वासिरवाद बहुत भब दिब कथा करवाई इनको भी ताली वजा करके धन्यवाद दो उसके पहले हमारे आम मिसराजी ने करवाई थी आपने बहुत प्यारे आप सबको साधूबाद सब लोग मुस्कुराते रहो हसा करो हसाया करो गौरी गोपाल व्रिंदावन धाम तुमारे बाप का घर है आया जाया करो